हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का DEV STUDY CENTRE पर। इस वीडियो पर हम लोग डिस्कस करेंगे आपका CTET का प्रीवियस क्वेश्चन के ऊपर वो डिस्कस करेंगे। तो आज हम लोग सीडीपी के जो आपका चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी इसके थर्टी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसके पहले मैंने वीडियो पर कई सारे वीडियो अपलोड ऑलरेडी किया हुआ है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर उसको देख सकते हैं। साथ ही में अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो DEV STUDY CENTRE को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक जरूर कीजिए। तो बिना किसी देर के साथ हम लोग अपना क्लास को शुरू करते हैं। चलिए, यहाँ पर आप स्क्रीन पर देखे होंगे कि पहला क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ है वो है आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर वन को देखिए, अनुवांशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। मतलब अनुवांशिकता और पर्यावरण, इन्वायरमेंट और हेरिडिटी के बीच क्या रोल है, क्या रोल है इन्वायरमेंट और हेरिडिटी का। तो इसका देखिए क्वेश्चन काफ़ी लेंदी है, तीन तीन चार चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, तो हम लोग हर एक ऑप्शन को डिस्कस नहीं करेंगे, जो ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है उसी पर ज़्यादा हम लोग फोकस करेंगे। तो देखिए इसका जो है आपका करेक्ट आंसर है वो आपका वन नंबर है, विकास के कुछ पहलू अनुवांशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं। मतलब जो डेवलपमेंट है वो आपका इन्फ्लुएंस होता है सीधा आपका हेरिडिटी से और आपका एनवायरनमेंट से। हेरिडिटी और एनवायरनमेंट जो है पर्यावरण और आपका अनुवांशिकता है जो है विकास को, किसी बच्चे के विकास पर सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है। तो वन नंबर इसका जो आपका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये रहा आपका next question, question number two. तो देखिए क्वेश्चन निम्नलिखित में कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार कहा नहीं जा सकता। पियाजे ने आपका खुद का अपना थ्योरी दिया हुआ है कि क्या क्या उनका सिद्धांत से क्या थ्योरी है, तो उन थ्योरी में जो कौन सा कहा नहीं जा सकता, उन कौन सा है जो उन्होंने अपना थ्योरी में नहीं कहा है। तो देखिए टू का जो आपका करेक्ट आंसर वो आपका थ्री नंबर है। Learning takes place through continuous practice, इन्होंने अपना थ्योरी में इस तरह का कोई नहीं कहा है कि निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है। बाकी जो भी आपका यहाँ पर ऑप्शन है वो सारा उन्होंने कहा है, विकास गुणात्मक चरण होती है, डेवलपमेंट जो है क्वालिटेटिव स्टेज है कहा है उन्होंने, बच्चे अपनी दुनिया में ज्ञान के ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते हैं, खुद बच्चे अपना ज्ञान का जो है खुद से निर्माण करते हैं, दुनिया से सीखते हैं। फिर बच्चे अपने पर्यावरण से क्रिया करते हैं, ये भी उनका उनका थ्योरी है दिया हुआ है। तो जो थ्री नंबर जो है आपका learning takes place through constant practice, ये उनका सिद्धांत में नहीं कहा है। तो इस तरह से इसका जो करेक्ट आंसर आपका ये थ्री नंबर होगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ है, निम्नलिखित में कौन सा, कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है? Which one of the following not limitation of the pre operational thought. तो देखिए प्री ऑपरेशन थॉट के बारे में जो नहीं कहा है इन्होंने, कौन सा नहीं है? तो देखिए ये जो आपका इसका करेक्ट आंसर है प्री ऑपरेशनल थॉट पर जो है लिमिटेशन जो इसका वो है आपका two number, development of the symbolic thought जो है आपका, ये आपका प्री ऑपरेशनल जो है थॉट के अंदर नहीं है आपका। निम्नलिखित कौन सा पूर्व संग विकार का एक सीमा नहीं है? तो आपका ये जो टू नंबर इसका आपका सीमा नहीं है, आपका डेवलपमेंट ऑफ सिंबॉलिक थॉट जो इसका सीमा नहीं है। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। काफ़ी इजी क्वेश्चन ये दिया हुआ, आप इसको दिख रहा होगा। देश के अलावा निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों के विकास के एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मतलब इनमें से कौन सा है जो पॉइंट नहीं होगा, बाकी सारा पॉइंट होगा। जो खेल है, जो बच्चे खेलकूद करते हैं उनमें जो है विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है फोर नंबर का वो है आपका थ्री नंबर। यह समय बिताने का एक सुखद तरीका, मतलब समय बिताने का एक सुखद तरीका ये नहीं है, समय तो और भी किसी तरह का बिताया जा सकता है। बाकी सारा ऑप्शन इसका सही है। बच्चे शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं, इनके ऑर्गन्स जो है वो आपका उत्तेजित होते हैं, फिर नए कौशल भी हासिल करते हैं। तो ये सारा ऑप्शन करेक्ट है आपका, जो है टू नंबर इसका नहीं होगा, एक्सेप्ट करके आपका, सॉरी थ्री नंबर इसका नहीं होगा। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है, निम्नलिखित में कौन सा प्रश्न बच्चों को गंभीर रूप से सोचने की आमंत्रित करता है? मतलब क्रिटिकल थिंकिंग जो है आपका, इनमें से कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जिसको बच्चों में आपका जो क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करता है, बच्चे अपने दिमाग पर जोर लगाएंगे, सोचेंगे इसका क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर है फाइव का वो फोर नंबर है आपका, चार नंबर आप नीचे ऑप्शन में। विभिन्न तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं। तो देखिए इसमें ज़्यादा आपका क्रिटिकल थिंकिंग आपका दिमाग में लगा, आपको सोचने का तरीका, आप किसी चीज़ को एक बड़े एस्पेक्ट से बड़े वाइड मतलब के रूप में आप सोचेंगे कि विभिन्न तरीके से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं। जैसे किसी प्रॉब्लम को आपको एक तरीके से आपने सॉल्व कर सकते हैं, फिर अलग तरीके कैसे, तो आपका और भी सोचने का जो है आपका दायरा, सोचने का जो पावर है वो बढ़ते जाएगा। तो क्रिटिकल थिंकिंग जो आपका फोर नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका निम्नलिखित में कौन सा विकल्प ऑप्शन प्रगतिशील आपको प्रोग्रेसिव एजुकेशन का सबसे अच्छा बेस्ट एग्जांपल है, प्रोग्रेसिव एजुकेशन। तो देखिए सिक्स का करेक्ट आंसर आपका वन नंबर है, करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग, प्रोजेक्ट सहयोग से सीखना। तो देखिए ये जो आपका प्रगतिशील जो एजुकेशन होता है ये सबसे लर्निंग बाय डूइंग मतलब खुद से करके आप सीखेंगे, कर रहे हैं खुद से सीख रहे हैं। परियोजना विधि प्रोजेक्ट मेथड भी आप खुद से प्रोजेक्ट बनाएंगे, खुद से करेंगे। फिर सहयोग से आपका सीखना, कॉपरेशन से सीखेंगे, बच्चों से एक दूसरे के सहायता सीखेंगे। तो ये जो आपका लर्निंग बाय डूइंग और ये सब सारा पॉइंट जो आपका एक प्रोग्रेसिव एजुकेशन का आपका ये फीचर्स है, आपका विशेषता है। तो वन नंबर इसका जो आपका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। देखिए सात नंबर आपका स्क्रीन पे है, प्रगतिशील, फिर से आपका प्रोग्रेसिव एजुकेशन पर एक फिर दिया हुआ है। शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन बताता है कि शिक्षा स्वयं एक जीवन है, एजुकेशन is life itself. तो यहाँ पर एक एजुकेशन लाइफ इटसेल्फ जो है आपका प्रगतिशील पर इनमें से कौन सा होगा। तो देखिए सेवन नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो आपका थ्री नंबर है आपका, स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करना। स्कूलों में सामाजिक सोसाइटी को और प्रकृति की दुनिया को प्रतिबिंबित करना, मतलब समाज में जो हो रहा है, प्रकृति नेचर के अंदर जो हो रहा है, वो चीज़, सारा चीज़ को आप स्कूल के अंदर ही आप दिखा रहे हैं प्रैक्टिकल करके, प्रोजेक्ट के माध्यम से, या आप अलग-अलग मेथड से, टेक्नोलॉजी की सहायता से। तो आप स्कूल में ही सारा चीज़ को प्रकृति और सामाजिक चीज़ को वहीं पर दिखा रहे हैं, दुनिया को प्रतिबिंब कर रहे हैं। तो ये आपका थ्री नंबर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जो आपका कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान में क्वेश्चन नेक्स्ट, आपने कोहलबर्ग का थ्योरी पढ़ा होगा। कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित कौन किसे माना जा सकता है, कि इनमें से कौन सा है जो आपका कोहलबर्ग का थ्योरी को वो मतलब उन्होंने थ्योरी में अपना कहा है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका वन नंबर होगा। His theory is supported an association between cognitive maturity and moral maturity, मतलब संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच सहयोग का समर्थन किया है। संज्ञानात्मक मतलब जो दिमाग से सोचते हैं, जो हम करते हैं, और दूसरा आपका नैतिकता, क्या अच्छा क्या बुरा है, परिपक्वता, ये दोनों का कोऑपरेशन सहयोग को उन्होंने आपका कोहलबर्ग ने अपना ये थ्योरी में कहा है। तो वन नंबर आपका जो इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट देखते हैं अगला नाइन नंबर, निकटवर्ती विकास का क्षेत्र संदर्भित है। The zone of proximal development refers to, zone of proximal development refers to, zone of proximal development क्या है? देखिए जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट जो है आपका होता है किसी की मदद से बच्चों, बच्चे का संभावित विकास होता है। मतलब किसी आपने बच्चे को हल्का मदद किया, थोड़ा सपोर्ट किया, जिससे उसका डेवलपमेंट विकास हुआ, उसी को हम बोलते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। तो नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका थ्री नंबर है। यहाँ पर देख सकते हैं कि जिसमें बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं। मतलब आपने बच्चों को थोड़ा सपोर्ट कर दिया, हेल्प कर दिया और उसके बाद बच्चा खुद से वो काम करने लग गया, तो मान वही होता आपका जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। अब बस आप एग्जाम्पल को याद रखेंगे कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या है, तब आपका डेफिनेशन को याद रखेंगे कि किसी ए, की मदद से बच्चे का विकास संभव, संभव होता है। इतना याद रखेंगे तो आपको ऑप्शन उसी में से आपको दिख जाएगा कि वो कौन सा आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दस नंबर, एक उभयलिंगी व्यक्तित्व एन एंड्रोजीनियस पर्सनैलिटी जो है आपका ये कौन सा होता है? तो टेन नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो आपका टू नंबर जो है, आमतौर पर माने गए मर्दाना और स्त्री गुणों का समायोजन होता है। मतलब consider masculine and feminine traits, मतलब मेल और फीमेल दोनों का गुणों का आपस में क्या होता है, संयोजन होता है, उसी को हम बोलते हैं उभयलिंगी व्यक्तित्व। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दस नंबर स्क्रीन पे है, बच्चे डैश को छोड़कर अन्य सभी के द्वारा लिंग भूमिका ग्रहण करते हैं। Children acquire gender roles through all of the following except, इनमें से क्या है जिसमें वो जेंडर का रोल नहीं ग्रहण करते हैं? तो देखिए ग्यारह नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो आपका फोर नंबर, वो आपका ट्विटरिंग ट्यूशन। ट्यूशन का छोड़कर जो बाकी मीडिया हो गया, समाजीकरण हो गया, संस्कृति हो गया, ये सभी में वो आपका जेंडर का ये रोल करते हैं, लेकिन आपका ट्यूशन में जो आपका नहीं करते हैं। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो है आपका ये मानकीकृत परीक्षणों की आलोचना में से एक है। देखिए, one of the critics of standardised test has been that, मतलब स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट जो स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट होता है, जो बड़े बड़े एग्जाम होते हैं, उनके एक क्रिटिक से आलोचना है, इनमें से कौन सा है जो स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट को आपका क्रिटिसाइज करता है, आलोचना करता है? तो बारह नंबर का करेक्ट आंसर है आपका वन नंबर।
वे मुख्य रूप से मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए पक्षपाती हैं। They represent largely the mainstream culture and are therefore bias. मतलब ये मुख्य धारा की संस्कृति एक पार्टिकुलर संस्कृति एक को प्रतिनिधि करते हैं और इसलिए वो पक्षपाती होती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, बायस भी इसको कहा जाता है। इसलिए कि बायस है सिर्फ एक ही प्रकार के प्लेटफॉर्म, एक ही प्रकार के चीज़ों को दिखाते हैं। तो आपका वन नंबर इसका जो है आपका करेक्ट आंसर है। तेरह नंबर, एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत कहता है, मल्टीपल इंटेलिजेंस जो है आपका, the theory of multiple intelligence says that. तो मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी वो क्या कहता है? तो देखिए मल्टीपल इंटेलिजेंस जो है आपका कई प्रकार के हो सकते हैं। तो बुद्धि तेजी से बढ़ाई जा सकती है, नहीं होगा, बुद्धि कई प्रकार हो सकते हैं। टू नंबर इसका आपका करेक्ट आंसर। मल्टीपल इंटेलिजेंस जो आपका कई प्रकार के से हो सकते हैं। बढ़ते हैं अगला नेक्स्ट। शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन दोनों का उपयोग करते हैं। Both assessment for learning and assessment of learning दोनों करते हैं। तो इसका क्या करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका वन, बच्चों की प्रगति उपलब्धि स्तर को जानने में। तो देखिए assessment for learning और असेसमेंट ऑफ लर्निंग दोनों का टीचर के द्वारा यूज किया जाता है बच्चों की नॉलेज को और उनकी कितना प्रोग्रेस हुआ, कितना सीखा है, उनकी क्या अचीवमेंट हुआ है, सारा चीज़ को इसी के द्वारा असेसमेंट के द्वारा ही एनालाइज किया जाता है। तो वन नंबर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में कौन सा आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंध नहीं है? कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन इनमें से कौन सा आपका नहीं है? तो इसका देखिए करेक्ट ऑप्शन जो आपका वो फोर नंबर है इसका। ये बच्चों के धीमी, खराब या बुद्धिमान के रूप में चिन्हित करने उपयोग होता है। तो देखिए बच्चों का लेवलिंग तो कभी भी नहीं होता है कि ये स्लो बच्चा है, पुअर बच्चा है, इंटेलिजेंट बच्चा है। ये असेसमेंट कॉम्प्रिहेंसिव आपका जो है कंटिन्यूस और कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन के लिए ये नहीं किया जाता है कि बच्चे कौन स्लो है, कौन आपका बहुत ब्रिलियंट है, ये लेवल के लेकर नहीं किया जाता। ये बच्चों के डेवलपमेंट के लिए बच्चे कितना सीखें, ये सब चीज़ों के लिए आपका कंटिन्यूस असेसमेंट या कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन किया जाता है। तो आपका ये फोर नंबर जो आपका नहीं होगा। बाकी सारा ऑप्शन जो है ये इंटीग्रल पार्ट ऑफ टीचिंग के लिए, ये शिक्षण अधिगम के लिए ये करेक्ट है होगा। ये children achievement of different learning area, बच्चे अलग अलग सेक्टर में आपका कितना सीखें ये भी आपका होगा। फिर आपका ये education right to education act में भी ये भी आपका कहा गया है। तो कभी भी अगर ऐसे तरह का ऑप्शन आता है कि बच्चों को लेवलिंग करें स्लो, फास्ट और मतलब वीक इन एजुकेशन, ऐसे कभी लेवलिंग का अगर ऑप्शन आता है तो वो सीधा वो आपका गलत होगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर पर, बच्चों में प्रतिभाशीलता के डैश कारण हो सकते हैं। तो बच्चों में अगर मान लीजिए किसी बच्चों में आपका गिफ्टनेस है, मतलब प्रतिभाशाली है, तो उसके लिए क्या आपका कारण हो सकता है? तो सोलह नंबर का करेक्ट आंसर आपका वन होगा, अनुवांशिकता और वातावरण बीच का एक अंतःक्रिया। तो इंटरप्ले बिटवीन हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट, अगर उसको हेरिडिटी मतलब उसके माता पिता थोड़ा ब्रिलियंट थे, आपका हो सकता है ये आपको रोल प्ले करता है, और साथ में इन्वायरमेंट, उसको अच्छा इन्वायरमेंट मिल गया, अच्छा स्कूल मिल गया पढ़ने के लिए, अच्छे जगह पढ़ लिया, तो श्योर है कि बच्चा आपका अच्छा नॉलेज होगा और अच्छा आपका टैलेंटेड होगा ही, श्योर है। तो वन नंबर इसका करेक्ट आंसर है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सत्रह नंबर क्वेश्चन को, यहाँ पर देख सकते हैं, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है। तो कि जो आपका वो बच्चे सोशियो इकोनॉमिक डिसएडवांटेज, जो तुम वंचित पृष्ठभूमि से बैकग्राउंड से आते हैं, मतलब एकदम जो एकदम जो गरीब बच्चे हैं, दलित बच्चे हैं, गांव घर के बच्चे जो पढ़ने के लिए आते हैं, तो उनको एक कक्षा के माहौल का देना बहुत ज़रूरी होता है, तो आवश्यकता होती है। तो क्या इनमें से क्या मतलब कारण है जो होना चाहिए? उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, जो आपका हमें वो ऑप्शन को ढूंढना है जो एकदम आपको एग्जाम में हर एक कई बार ऐसे क्वेश्चन आपको देगा कि चारों का चारों ऑप्शन आपको करेक्ट लगेगा, थोड़ा थोड़ा आपको करेक्ट लगेगा, लेकिन आपको जो एक ही ऑप्शन को चुनना है जो आपको एकदम परफेक्ट बेस्ट उस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है, उसी करेक्ट आंसर आपको सॉल्व करना है। तो देखिए इसका जो आपका सत्रह का जो बेस्ट ऑप्शन है वो आपका टू नंबर है। उन्हें सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान, उनके सांस्कृतिक भाषाई ज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है। Values and use their culture and linguistic knowledge, तो हमें उनके कल्चर को वैल्यू करना चाहिए ताकि तथा उनके लिंग्विस्टिक नॉलेज जो उनका भाषाई ज्ञान है उनको हमें समझना चाहिए, उस उनको उसी भाषा में समझाना भी चाहिए। तो टू नंबर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपका अठारह नंबर, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। कि मान लीजिए कि बच्चे बहुत क्रिएटिव है और आपका टैलेंटेड है, तो उनको किस तरह के चीज़ों को देना चाहिए, किस तरह चीज़ों को सिखाना चाहिए ताकि वे क्लास में अच्छा से पढ़ाएं। तो देखिए अठारह का जो करेक्ट आंसर वो आपका वन नंबर है, शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों का उपयोग करके। तो बच्चे टीचर को क्या करना चाहिए कि stimulating instruction method by the teacher, तो उनको आपका निर्देश और सही निर्देशन के द्वारा, अनुकूलित निर्देश के द्वारा हमें उनको गाइड कर सकते हैं। तो वन नंबर जो इसका आपका करेक्ट आंसर है।
अति संवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा तरीका उपयुक्त नहीं है यहाँ बोला है। तो जो बच्चे हाइपर एक्टिव हैं तो उनको आप किस तरह से बच्चों को सिखाएंगे, पढ़ाएंगे, जो उपयुक्त मेथड है। और यहाँ जो बोला है कौन सा उपयुक्त तरीका नहीं है, तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है आपका फोर नंबर, कि उन्हें आप बेचैन होने पर उन्हें अक्सर फटका लगाना, तो ये आपका फटकार तो आप लगा ही नहीं सकते हैं, तो ये आपका फटका लगाना ये आपका नहीं होगा, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। बाकी सारा चीज़ है आपका आज को छोटे खप्पर को तोड़ना, उनको छोटे छोटे वर्कआउट देंगे, फिर आपका फिर अलग चीज़ें उनको पढ़ने के लिए कहेंगे, फिर बाकी फिजिकल एक्टिविटी भी उनका देखेंगे, सारा चीज़ ऑप्शन करेक्ट है आपका फोर नंबर इसका जो आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है, अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो, मतलब कोई अगर ऐसे बच्चा जो अलग अलग पैटर्न डाइवर्स थिंकिंग है उसकी, तो उस तरह के बच्चे जो होते हैं क्या होते हैं, तो देखिए उस तरह के बच्चे जो होते हैं आपका क्रिएटिव होते हैं। डाइवर्स थिंकिंग जो है आपका क्रिएटिव है। अगर कोई बच्चा क्रिएटिव है इसका मतलब है कि डाइवर्स थिंकिंग और अलग अलग पैटर्न की सोच वाला होगा, उसका सोच अलग अलग चीज़ों को अलग अलग तरीके से वो सोचेगा, तो डाइवर्स थिंकिंग जो आपका क्रिएटिविटी को बताता है। तो थ्री नंबर इसका जो है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, देखिए कौन सा शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने के तरीके का वर्णन नहीं करता है, यहाँ पर नहीं करता। Which of the following does not describe the way in which a teacher can model for solving for children in the classroom? तो देखिए शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने का तरीका वर्णन नहीं करता, कौन सा नहीं होगा यहाँ पर। तो देखिए इकतीस का जो आपका इक्कीस का करेक्ट आंसर वो आपका फोर नंबर है। देखिए फोर नंबर जो आपका ask question on convergent answer, अभिसरण उत्तरों वाला प्रश्न करना, कन्वर्जेंट, उनको डाइवर्जेंट क्वेश्चन का हो सकता है। कन्वर्जेंट मतलब एक ही चीज, सीमित चीज आपका नहीं होना चाहिए, आपका डाइवर्जेंट होना चाहिए, अलग अलग पैटर्न होना चाहिए। तो फोर नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बाईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एक संवेग है, कौन सा आपका संवेग है, संवेग मतलब इसमें कौन सा एक इमोशन है, इमोशन। तो देखिए फियर जो आपका एक इमोशन है, फियर, तो डर जो है आपका एक इमोशन है, तो टू नंबर इसका करेक्ट आंसर है। एक तीन साल का बच्चा बताता है कि दूध बूथ पर एक मशीन द्वारा दूध का उत्पादन होता है। एक छोटा बच्चा थ्री इयर्स का वो अपना कहीं देखा है कि दूध जो है बूथ पर एक मशीन द्वारा निकल रहा है। तो निम्नलिखित में कौन सा बच्चा की समझ का सबसे अच्छा इस पर, तो बच्चा जो जो समझा बेस्ट एक्सप्लेन कौन सा चीज को वो कर रहा है। तो देखिए ये जो आपका तेईस का जो नंबर है वो आपका टू नंबर जो ऑप्शन है आपका, बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने के उसके अनुभव पर आधारित, अनुभव मतलब एक्सपीरियंस पर आधारित है। इसका मतलब बच्चा कभी गया है साथ में जहाँ पर दूध का बूथ में आपका दूध वहाँ निकालते हैं तो उन्होंने देखा है, इसीलिए वो देख कर ही उस चीज़ को बोल रहा है कि इस तरह का आपका होता है। तो टू नंबर इसका करेक्ट आंसर, ये एक्सपीरियंस बेस्ड है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा शिक्षा की भूमिका सबसे अच्छा वर्णन करता है? The best role of describe teachers role, best describes a teachers role, सबसे अच्छा एक शिक्षक की भूमिका इनमें से कौन सा है? तो देखिए चौबीस का सबसे बेस्ट जो आंसर है वो आपका फोर नंबर है। ये आपका आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे संवाद और पुस्तक के माध्यम से सीखते हैं, मतलब creating a relax place where children learn through dialogue and inquiry. बच्चे एक ऐसे स्पेस जहां कोई साउंड ना हो, कंफर्टेबल हो और बच्चे खुद से एक दूसरे से बातचीत करेंगे, एक दूसरे से पूछताछ करेंगे, इंक्वायरी करेंगे और वहाँ सीखेंगे। तो ये आपका बेस्ट एक्सप्लेन कर रहा है फोर नंबर। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए कौन सी कक्षा समृद्धि शिक्षा को प्रोत्साहित करती है, मतलब आपका क्लासरूम इनकरेज रिच लर्निंग को आपको बताएगा, रिच लर्निंग जहाँ से बच्चे ज़्यादा सीखेंगे, इसमें कौन सा ऑप्शन है? तो देखिए इसका जो आपका करेक्ट आंसर है आपका टू नंबर है। वो कक्षा इसमें खुली गतिविधियां कोने हो और विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य खुली ताक सेल्फ रखी हो जो दिन के किसी भी समय प्राप्त किया जा सकता है। मतलब वहाँ पर आपका जो है बुक्स के सेल्फ भी हैं, कई सारे आपका बच्चों के सीखने के लिए लिटरेचर्स हैं, बाल साहित्य है और आप किसी भी टाइम में बच्चे वहाँ पर दिन के एक समय जाके बैठ कर पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो ये आपका बेस्ट लर्निंग जो है आपका ये जगह है आपके लिए। तो ये आपका टू नंबर करेक्ट आंसर है। आगे देखते हैं, देखिए कौन सा कक्षा में पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? Which one of the following best describe the role of text book in the classroom. तो आपका रोल ऑफ टेक्स्ट बुक पाठ्य पुस्तक का जो है क्लासरूम में क्या बेस्ट डिस्क्राइब करता है? तो छब्बीस का जो है आपका वन नंबर करेक्ट आंसर, वो कक्षा में उपलब्ध संसाधन संदर्भ सामग्री से है। They are one of the resource and reference material available in the class. जो आपका क्लास में जो अवेलेबल है और आपका मटेरियल अवेलेबल है और वो जिस क्लास के लिए है उसी क्लास के लिए आपका वो मटेरियल है। तो वह कक्षा में उपलब्ध संसाधन है और संदर्भ सामग्री में से एक है। और जो चीज़ आप पढ़ाना चाहते हैं कॉन्टेक्स्ट को जिस क्लास के लिए उसी से रिलेटेड सारा वो मटेरियल है। तो वन नंबर आपका ये करेक्ट आंसर है।
राष्ट्र पाठचर्या होमवर्क 2005 ने अपनी समझ देश से प्राप्त की है। The national curriculum framework 2005 derive its understanding, कहाँ से जो राष्ट्र आपका नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है वो ड्राइव किया गया अपनी समझ को। तो ये जो आपका कंस्ट्रक्टिविज्म रचनावाद से आपका लिया गया है, रचनावाद से। बढ़ते हैं अगला। कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है, मतलब अगर क्लासरूम में बच्चे ज़्यादा मोटिवेटेड हैं, प्रेरित हैं, कैसे हम समझें कि बच्चे मोटिवेटेड है, प्रेरित हैं? तो देखिए 28 का जो करेक्ट आंसर आपका 4 नंबर है, they ask question seeking clarification from the teacher. अगर बच्चे सर से, टीचर से क्वेश्चन पूछ पा रहे हैं अपने डाउट को क्लेरिफिकेशन के लिए, कोई अगर डाउट है और टीचर से पूछ पा रहे हैं तो हम समझें कि बच्चे मोटिवेट है, पढ़ने में उत्सुक है, नई चीज़ को जानने में उत्सुक है। तो 4 नंबर आपका जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट ऑप्शन देखते क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित कौन सा बच्चों में अधिगम में लर्निंग में सुधार के लिए सबसे उपयुक्त है? Which one of the following is the most suitable to improve children learning? क्या इनमें से कौन सा आपका सुइटेबल तरीका है जिससे बच्चों का लर्निंग सबसे अच्छा आपका उपयुक्त होगा? तो 29 का जो करेक्ट ऑप्शन है आपका है वो आपका 4 नंबर। टीचर शुड फैसिलिटेट जो है children to interact with real life situation. शिक्षकों को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने में मदद करना चाहिए। रियल लाइफ सिचुएशन से टीचर को स्टूडेंट से बातचीत करना चाहिए, उनके जीवन में जो घटना घटित हुई वो आप एक्सप्लेन करें और एक दूसरे और टीचर से डिस्कस करें, तो ये जो आपका बेस्ट स्ट्रेटजी होगा उनके लर्निंग में। 4 नंबर आपका करेक्ट आंसर है। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है 30 नंबर, अनुशासन डिसिप्लिन जो अधिगम वातावरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वो किस तरह का मदद करता है? क्या डिसिप्लिन बच्चे हैं तो इससे कैसे आपका मदद करता है? तो ये जो आपका 30 का सही आंसर आपका 1 नंबर होगा, children to regulate and monitor their own learning, बच्चों के अपनी शिक्षा को विनियमित और मॉनिटर करने के लिए। तो अगर बच्चे डिसिप्लिन हैं तो वह अच्छे से क्लास में बैठेंगे और अच्छे से सीख पाएंगे, खुद का जो नॉलेज को अच्छा से गेन कर पाएंगे। तो इसीलिए आपका 1 नंबर है जो आपका करेक्ट आंसर है। तो इस तरह से हम लोगों ने 30 के 30 क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। साथ ही आप मेरे टेलीग्राम चैनल DEV STUDY CENTRE को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको कई सारे CTET के, सीडीपी के नोट, हिंदी के नोट आपको वहाँ मिल जाएंगे। तो इसी के तरह साथ ही में आप लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। Thank you so much.